भारत गौरव आचार्य श्री pulak sagar ji गुरुदेव के प्रवचन और लेटेस्ट धार्मिक भजन व कार्यक्रम निशुल्क देखने व सुनने के लिए हमारे YouTube channel Jinshranam media को आज ही सब्सक्राइब करें और सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें।
एक बाप को इतनी हिम्मत रखना चाहिए कि बेटा गलत काम करे तो उसके गाल पे एक चांटा मारने की ताकत एक बाप में होना चाहिए। ध्यान रखना, नहीं है वो ताकत। क्यों? एक लड़का है, क्या करें, भग जाएगा, सुसाइड कर लेगा, छोड़ के भग जाएगा। एक को देख देख के जीते रहते हो, जीते रहते हो, जीते रहते हो, अपना भविष्य और उसका भविष्य बर्बाद करते हो। ध्यान रखिए, आपसे निवेदन है, विचार करना है। आज जितना सर्वनाश फिल्मों से इस देश का हो रहा है, पिक्चरों से इस देश का नाश हो रहा है, जितना हमारी संस्कृति को बर्बाद मुंबई की फिल्म इंडस्ट्रीज ने किया है, उतना बर्बाद देश को कोई नहीं कर पाया। ध्यान रखना, ऐसी ऐसी वेबसाइट तुम्हारे मोबाइलों पर है, जीवन तुम्हारा बर्बाद हो रहा है। एक बच्चा स्कूल जा रहा था, छोटा सा था। मैंने कहा बेटा कहाँ जा रहा है? बोले स्कूल जा रहा हूँ। मैंने कहा स्कूल क्यों जाते हो? बोले गर्लफ्रेंड से मिलने। अब देखो, छोट चड्डी पहनना आती नहीं है, पैंट बांधना आता नहीं है, गर्लफ्रेंड से मिलने जा रहा है। मैंने कहा गर्लफ्रेंड क्या होती है? बोले जिससे मैं प्यार करता हूं। अरे रामलाल नहाते बनता नहीं, छह साल का बच्चा प्यार की भाषा बोल रहा है। क्या होगा मेरे देश का चरित्र? और ये हमारी माताएं बहनें भी बच्चों को ऐसे ही चढ़ाती है, तेरी गर्लफ्रेंड कौन है, तेरा फ्रेंड कौन है, किससे बात करता है। उस समय बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जब घर में आ जाती है फिर पता पड़ता है कि आत्मघाती संस्कार माँ बाप के द्वारा प्राप्त हुआ करते हैं। आपसे निवेदन है, इतना सुविधा भोगी बच्चों को मत बनाओ। एक बात याद रखना, सुविधाओं में मिला हुआ ज्ञान मुसीबत में खत्म हो जाता है। और पहले के लोगों को असुविधा में जो ज्ञान मिलता था ना, वो मुसीबत में उनके बहुत काम आया करता था। राम की शिक्षा किसी कॉन्वेंट स्कूल में नहीं, राम की शिक्षा वशिष्ठ के आश्रम में हुआ करती है। कृष्ण की शिक्षा किसी इंग्लिश स्कूल में नहीं, कृष्ण की शिक्षा संदीपनी मुनि के आश्रम में हुआ करती है। और भरत जी को ज्ञान किसी स्कूल से नहीं, पिता ऋषभदेव के चरणों में जीवन का ज्ञान प्राप्त हुआ करता है। ध्यान रखिए, मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं, पहले के बच्चों को आश्रम में भेजा जाता था, किताबों का ज्ञान नहीं था, जिंदगी का ज्ञान पढ़ाया जाता था। आश्रम में जाते थे, लकड़ी काटते थे, भिक्षा मांगते थे, पहले गुरु को खिलाते थे, उसके बाद स्वयं भोजन किया करते थे। जब तक शिक्षा का काल था तब तक ब्रह्मचारी का भेष बनाकर विद्या अध्ययन किया करते थे। ध्यान रखिए, वो संस्कार दिए जाते थे। जब उस आश्रम से कोई बच्चा पढ़ के निकलता था, लोह पुरुष बन करके निकलता था, एक महामानव बन करके निकलता था। चौदह वर्ष की उम्र में श्री राम ने संकल्प कर लिया, ध्यान रखना कि निशाचरों से रहित इस धरती को कर दूंगा। चौदह वर्ष का बालक धनुष गांडीव हाथ में उठा लिया करता है, ध्यान रखिए। और आज तुम्हारी औलाद नल नहीं आ रहे, एक बाल्टी पानी मंगाना तो कहता है मम्मी मुझसे उठेगा नहीं। आटे का कनस्तर उठाओ तो हाथ में छाले आते हैं। सब्जी लेने बाजार में भेजो तो पहले स्कूटी देखता है, मोटरसाइकिल देखता है। ये संस्कार, ऐसे हाथ हैं इन लड़कों के, कोई छू ले तो ऐसा लगता है जैसे लड़की का हाथ हो। अरे इनके हाथ तो लोहे पुरुष जैसा होना चाहिए, इनके हाथ और पैर तो ऐसे मजबूत होना चाहिए कि चट्टान पर लात मारे तो गंगा की धार फूट जाना चाहिए। वो मानवता, वो इंसान। मैं बेटियों से भी कहता हूं, इन बेटियों के हाथ में माला पकड़ाओ तो एक हाथ में भाला भी पकड़ाना चाहिए, ध्यान रखना। आज बेटियां सुरक्षित नहीं है, आज नारी सुरक्षित नहीं है, उनके साथ खिलवाड़ हो रहा है। बेटियों को योद्धा बनाइए। कलाई चूड़ी पहनने वाली कलाई नहीं, तलवार पकड़ने वाली भुजाएं इनके अंदर सौंपिए, वरना इनकी रक्षा कौन करेगा, इनकी सुरक्षा कौन करेगा। अपनी सुरक्षा जब तक बेटियां खुद नहीं करेंगी तब तक कोई भी तुम्हारी रक्षा करे, कोई भी कानून देश में आ जाए, मेरी बेटियों की सुरक्षा नहीं हो सकती है, ध्यान रखना। मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं, उन विषयों की ओर ले जाना चाहता हूं। मैं बेटियों से भी निवेदन करना चाहता हूं, एक आग्रह करना चाहता हूं, चंद लड़कों के चक्करों में मत पड़िए, पढ़ाई तुम्हारे जीवन का लक्ष्य होना चाहिए। ध्यान रखना। मीठी मीठी बातों में आ जाना, लड़कों की बातों में आ जाना, जिंदगी को बर्बाद कर दिया जाता है। कैसी होती है वो बेटी? बेटियां तो वो होती हैं जब मेरे ऋषभ देव का दरबार लगता है और ऋषभ देव से उनकी दोनों बेटियां ब्राह्मी सुंदरी पूछती हैं, हे तीन लोक के नाथ, हे प्रजापति, हे भक्त वत्सल। पिता ऋषभ देव से प्रश्न किया बेटियों ने कि सारा जमाना तीन लोक आपके चरणों में प्रणाम करता है, बताओ पिता, क्या दुनिया में ऐसा कोई है जिसके सामने आपको झुकना पड़े? तो ऋषभ देव ने कहा, मेरे देश की परंपरा है बेटियों, जिस दिन तुम्हारा विवाह होगा ना, उस दिन मुझे भी उनके सामने झुकना पड़ेगा। हमारे देश की बेटी कहती है कि मेरा तीर्थंकर तीन लोक का नाथ, जिसके चरणों में देवता हाथ जोड़कर खड़े हैं, वो हम तुच्छ बेटियों के खातिर किसी के सामने झुकेगा? मेरे देश की बेटी, मेरे वंश की बेटी कहती है कि पिता तुम्हारा माथा ना झुके, इसलिए हम आजीवन विवाह का त्याग किया करते हैं, आजीवन ब्रह्मचर्य को धारण। सबसे पहले ब्रह्मचर्य की नारी में किसी ने स्थापना की तो मेरी समाज की बेटी ब्राह्मी और सुंदरी ने ब्रह्मचर्य की स्थापना कर दी देश में। मेरे पिता का माथा ना झुके इसलिए मैं विवाह नहीं करूंगी, ध्यान रखना।
कैसी रही होंगी वो बेटियां। और आज की बेटी माँ बाप के मुंह में कालिख पोत करके अंतरजाति विवाह कर रही है, ये लव मैरिज कर रही है, ये भाग के शादियां कर रही है। कहां जाएगी वह संस्कृति हमारी, वह सभ्यता? आज पीड़ा है, आज दर्द है। चिकनी चुपड़ी बातों में आकर, षड्यंत्रों में फंसकर अपने जीवन को बर्बाद करती हैं। मैं बेटियों से निवेदन कर रहा हूं, जिस माँ बाप ने पच्चीस साल चौबीस साल तुम्हें प्रेम किया है, उसके प्रेम को साल छह महीने के लड़के के प्रेम से छोटा मत समझो। मैं बेटियों से कहता हूं, साल दो साल मिला लड़का इतना तुम्हारा अपना हो जाता है, साल भर का प्यार चौबीस साल के प्यार को खत्म कर दिया करता है। ध्यान रखिए, माँ बाप ने तुम्हें कितनी नाजों से पाला है, माँ बाप ने तुम्हें कितना अपना ऐश, अपने मन के अरमानों को काट करके तुम्हारे जीवन को बनाया है। माँ बाप तो भेजते हैं, मेरी बेटी पढ़ रही है, हॉस्टल में है, पढ़ाई कर रही है, क्या हो रहा है देखो जाकर के। मेरा पूना में चातुर्मास हुआ, शर्म आती है बोलने में कि जैन समाज की बेटियां सिगरेट पीना प्रारंभ हो गई हैं। जैन समाज की बेटियों में सुरा शराब की बोतल उनके हाथ में आ गई है। ध्यान रखना, इसके लिए माँ बाप भेजा करते हैं उन्हें पढ़ने के लिए। नहीं मेरी बेटियों, तुम्हें विश्व सुंदरी नहीं बनना है। हर माँ बाप से निवेदन करूंगा, अपनी बेटी को विश्व सुंदरी बनाने का सपना मत देखो, मिस वर्ल्ड बनाने का सपना मत देखो, मिस यूनिवर्स बनाने का सपना मत देखो। <coughs> बन भी गई तो उससे होगा क्या? एक होती है प्रतिष्ठा और एक होती है प्रशंसा। विश्व सुंदरी बनने से प्रशंसा मिल सकती है, प्रतिष्ठा नहीं मिल सकती है। कोई यहां से कोई विश्व सुंदरी निकल जाए, लोग उसे अश्लील ताने मारा करते हैं, लोग सीटियां बजाएंगे, उसकी देह को कामुकता से देखेंगे। लेकिन यहां से कोई साध्वी निकल जाए, लोग चरणों में माथा झुका दिया करते हैं, अपना नमन प्रस्तुत कर दिया करते हैं। विश्व सुंदरी प्रशंसा की पात्र हो सकती है, लेकिन विश्व सुंदरी प्रतिष्ठा की पात्र नहीं हुआ करती है। मैं माताओं से निवेदन करूंगा, अपनी बेटियों को विश्व सुंदरी नहीं, अपनी बेटियों को मैना सुंदरी बनाने का सपना देखिए, अपनी बेटियों को ब्राह्मी सुंदरी बनाने का सपना देखिए।